स्वागत है आप सभी का आर्च याई की ओनलाइन किलासेज में प्यारे विध्यारतियो आज हम पढ़ने वाले चैप्टर तीसरे के अगला टॉपिक ओसत चाल है हम ओसत वेग में तुलना ध्यान रहे हैं इंपोर्टेंट टॉपिक है ठीक है तो भई इसको समझते हैं जान से इसके कुछ important point है जिनको हम explain करेंगे तो पहला point हम लेते हैं फर्स्ट point आपके पास है पहला point वह है देखिए हमने दूरी और विस्तापन को पढ़ा है दूरी और विस्तापन में important क्या था कि दूरी जो है वो हमेशा बड़ी होती है बराबर होती है किसके विस्तापन के ठी तो वहीं दूरी और विस्तापन में अगर संबन देखें तो दूरी जो अलवेज ग्रेटर देन इकोल विस्तापन के तो यहां के लिए रोगा है कि दूरी जो है वो हमेशा कैसे रहेगी दनातमग दूरी क्या रहेगी दनातमग ठीक है विस्तापन की बात करें तो विस्तापन क्या रहेगा विस्तापन आपके पास रहेगा विस्तापन दनातमक भी हो सकता है या पिर रिनातमक हो सकता है या पिर सुनने हो सकता है तो विस्तापन दनात्मक, रिनात्मक या सुनने हो सकता है जबकि दूरी हमेशा दनात्मक रहती है तो इसी तरह से होसत्चाल की बात करें तो होसत्चाल में क्या जाएगा होसत्चाल जो है वो भी हमेशा बड़ी या पिर बराबर रहेगी किसके, ओशत वेख के, बैस कीधि सी बात है तो यह जाएगी ओशत वेख के, ठीक है, तो यहां से हमारे पास एक पॉइंट निकल के आ है कि जो है उशत चाल का जो मान है वो हमेशे क्या रहेगा दनात्मक रहेगा ठीक है तो इसका अगर आगला पॉइंट देखें तो दूसरा जो पॉइंट आएगा वो दूसरा पॉइंट भी इसी तरह से आएगा इसी से निखल के आ रहा है दूसरा पॉइंट दूसरा पॉइंट हम क्या लिख सकते है कि इसका दूसरा पॉइंट आ जाएगा कि ओशत जो चाल है ओशत चाल ये क्या रहेगी ओशत चाल दनात्मक रहेगी तो हम लिख सकते हैं ओशत चाल जो है वो रहेगी आपके पास दनात्मक ठीक है ओशत चाल दनात्मक रहेगी लेकिन जो ओशत वेग है ओशत वेग आपका प्रहेगा या तो दनात्मक या फिर रिनात्मक या फिर सुने ठीक है तो गया आगा इसका दूसरा पॉइंट तीसरे पॉइंट कि अगर आपन बात करें जो तीसरा पॉइंट है तीसरा पॉइंट क्या था कि तीसरा पॉइंट अगर अगर अपन समझें तो थोड़ा सा मैं प बोटर आं गया तो यानि कि बस्तू जहां से चलना प्रार्म करती है वापस महीं आजाती है तो उसकंडिशन में जो दूरी है वह दूरी तो बान तो कोई क्योंकि वस्तू जहां से चल रही है वहीं से पुनय वापस आ रही है चोथा पॉइंट देख लेते हैं चोथा पॉइंट कहता है कि जरो किसी भी इस जो अमाना जुप्त है इसको अगर अपने अलग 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 बागों में तोड़ें तो तोड़ेंगे तो इसका उस्षच के आपन दूसें मिलम कर दो ग।ूश्त में अब अमेशा एक ही साथ को तो तो अगला पॉइंट देखें तो अगला पॉइंट वागों तो इस कंडिशन में क्या होगा कि जो आपका जो पांच्वा बाग है पांच्वा बागी कहता है कि जो किसी कोई भी मालो बस्तू है वो एक ही दिसा में गती कर रही है तो उसके पास कोशत चाल है उसका जो मान है वो उसक वेक के बराबर होगा किस कंडिशन में अगर गती सरल रेखी है जाने कि अगर एक ही रेखा में गती है तो उस कंडिशन में दूरी और विस्तापन बराबर होंगे तो उसक चाल और वेक भी बराबर होंगे तो इस कंडिश में होसद चाल और होसद विख्याओंगे बराबर हो तो वही फिर भी इस तरह से हम होसद चाल तता होसद वेवी तुन्ना को समझ सकते हैं जो हमारे वीडियो चल रहे हैं उनको लाइक करो, सेर करो, सब्सक्राइब करो, कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट करके पूच सकते है ठीक है, वह भी डाउट हो तो आप कुछ लेना, थैंक्यू, थैंक्यू सो मुच